देखिए एक सेल लगी थी जिसमें एक कस्टमर आया, तो कस्टमर को शॉपकीपर ने ऑफर दिया टेन परसेंट का। किसमें? टेन परसेंट में। टेन परसेंट में उसने एक जीन्स खरीदी और दो टी शर्ट खरीदी। जीन्स की जो मार्क प्राइस थी वो थी one thousand four hundred fifty rupees थी और टी शर्ट की मार्क प्राइस थी एट फिफ्टी रुपीज़। तो उसने दो टी शर्ट खरीदी तो एट फिफ्टी रुपीज़ इंटू टू कितने हो जाएगी, सेवनटीन हंड्रेड रुपीज़ हो जाएगा, है ना। तो उसकी ये वन थाउजेंड फोर हंड्रेड फिफ्टी और सेवनटीन हंड्रेड रुपीज़ दोनों मिला के कस्टमर ने पे करा शॉप शॉपकीपर को। तो शॉपकीपर के पास कितना अमाउंट आया, थ्री वन फाइव जीरो आया। क्या आया, थ्री वन फाइव जीरो आया। अब आपको, अब आपको बताना है कि एक्चुअल प्राइस क्या थी, क्या थी आपको एक्चुअल, है ना, ये थी मार्क प्राइस थी, ये थी उसके पास मार्क प्राइस, उसको डिस्काउंट मिला टेन परसेंट का। क्या वाला डिस्काउंट मिला, टेन परसेंट का डिस्काउंट मिला। तो अब कस्टमर कितना पे करेगा, क्या करेगा कस्टमर कितना पे करेगा, है ना, है ना। अब आपको बताना है कस्टमर कितना पे करेगा। तो देखिए कैसे निकालेंगे। तो सबसे पहले डिस्काउंट परसेंटेज, डिस्काउंट परसेंटेज का जो फॉर्मूला होता है वो होता है discount, discount upon, upon marked price into hundred, है ना। अब अपन पूरे डिस्काउंट की बात करें, पूरे डिस्काउंट की बात करें तो मार्क प्राइस भी टोटल मार्क प्राइस आएगी, है ना, मार्क प्राइस आएगी टोटल मार्क प्राइस। डिस्काउंट का कुछ फॉर्मूला होता है वो अपन बाद में देखेंगे। डिस्काउंट परसेंटेज तो वो कितना टेन है, इक्वल टू डिस्काउंट, डिस्काउंट कितने का हुआ, डिस्काउंट नहीं पता आपको, उसको डी मान लीजिए, क्या मान लीजिए, डी मान लीजिए, इंटू मार्क प्राइस कितने हो गए, three one five zero into hundred, तो एक जीरो से एक जीरो गया है ना, आ, इधर से हो जाएगा मल्टीप्लाई, तो three one five zero upon ten equal to discount, है ना। क्या होगा, थ्री वन फाइव जीरो इसके साथ मल्टीप्लाई होगा तो ten into three one five zero, ten into three one five हो जाएगा थ्री वन फाइव जीरो। अब टेन इंटू डी आएगा तो टेन इंटू डी इधर मिला के टेन डिवाइड में चला जाएगा, है ना, यहाँ से जीरो गया, तो डिस्काउंट जो हुआ उसके पास वो क्या हुआ, थ्री हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ का, मतलब कि उसको तीन सौ पंद्रह रुपये कम देने हैं उसके मार्क प्राइस पे। क्या करना है, उसके मार्क प्राइस पे तीन सौ पंद्रह रुपये कम देने हैं। तो, तो, तो यहाँ पे क्या आ गई सेलिंग, तो उसकी सेल प्राइस, सेल प्राइस कितनी आ गई उसके पास, सेल प्राइस आ गई उसके पास मार्क्ड प्राइस, ये जो लिखी थी marked price minus discount, minus discount, है ना। सेलिंग प्राइस मतलब कि ऐसा समझिए चिंटू था एक बच्चा जो एक शॉपकीपर के पास गया, शॉपकीपर ने बोला कि दस रुपए की डेयरी मिल्क मैं तेरे को आठ रुपए में देता हूँ, तो दस रुपए मार्क प्राइस थी और आठ रुपए उसकी सेलिंग प्राइस थी, तो दो रुपए का उसको क्या हुआ, दो रुपए का उसको डिस्काउंट मिला, दो रुपए का डिस्काउंट मिला। तो उसने selling price, selling price, selling price कितने में, जो मार्क्ड प्राइस थी उसकी माइनस कर दो डिस्काउंट से, तो मार्क्ड प्राइस कितनी थी अपने पास, वो थी थ्री वन फाइव जीरो, माइनस कर देंगे अपन तीन सौ पंद्रह, किसको कर देंगे माइनस तीन सौ पंद्रह को करेंगे, तो यहाँ से टेन से टेन, तो इधर पे फाइव बचेगा, यहाँ पे एक हो जाएगा तो इधर पे फोर आएगा, तो फोर में से वन गया तो कितना बचेगा थ्री, कितना बचेगा थ्री बचेगा। अब थ्री इधर जाके टू हो जाएगा और ये इधर जाके वन हो जाएगा, तो इलेवन में से थ्री चले जाएंगे, तो इलेवन में थ्री चलेंगे तो एट बचेगा, तो three two eight three five क्या जाएगा two eight three five rupees, मतलब इतना कस्टमर ने शॉपकीपर को पे करा। तो ये हो गया सिक्स। अब अपन सेवन क्वेश्चन देखते हैं।